नमस्कार जयार से इंस्पार के वेस्टेटेक के स्टुडियो में आपका स्वागत है IAT एवं F अबलाग के तत्व के अंत्रगत पुना एक महत्पून प्रस्ण के साथ आगे बढ़ते हैं प्रस्ण इस प्रकार से हम पुना रिविजन कर रहे हैं संकर्मन तत्व किने करते हैं इन्हें कितनी स्रेले में पाठा गया है यह प्रस्ण परिक्षा के दरश्टे से बहुत महत्पून है इसलिए इस प्रस्ण को हम पुना रिविजन कर रहे हैं तो संकर्मन तत्व किने करते हैं तो वे तत्व जिनके पर्मानु अत्वा साधारन आयनों के इलक्टानिक विन्यास में भित्री N-1 का D उपकोस अपुन भरा होता है, संकर्मन तत्व कहलाते हैं, आए संकर्मन तत्व क्या होते हैं, इन्हें हम पुन जानें, और इन्हें कितनी स्रियल्णों में बाटा गया है इसे भी हम पुन जानें, तो वे तत्व जिनके पर्मानु अत्वा साधारन आयनों के इलक्टानिक विन्यास में भित्री N-1 के D उपकोस अपुन भरे होते हैं, संकर्मन तत्व कहलाते हैं, अथा संकर्मन तत्व के दो उपकोस अपुन होते हैं, D और N-S, बाहर का N-S और D उपकोस अपुन होता हैं, तो हम कह सकते हैं, वे तत्व जिनके पर्मानु अत्वा साधारन आयनों के इलक्टानिक विन्यास में भित्री N-1 का D उपकोस अपुन भरे होते हैं, संकर्मन तत्व कहलाते हैं, ये समुह दो से तेरा के मध्य हिस्तित होते हैं, अर्था समुह त तीन से लेकर बारा तक के जो तत्व होते हैं, संकर्मन तत्व कहलाते हैं, ये समुह तरे मध्य हिस्तित होते हैं, उधारण आईर, निकिल, कोबाल्ट इत्यादी संकुरुम्न तत्वों के उधारण हैं वे तत्व कुन के सकते हैं वे तत्व जिनके परमानु आत्वा साधारण आइनो के इलक्रानिक विन्यास में भितरी न-1 का डिवप को सापुरुन भरे होते हैं पुना रिवीजन करते हुए, तो इन्हें चार स्रियनों में बाटा गया है, आइए इन्हें चार स्रियनों पर चर्चा करते हैं, तो पर्थम संक्रमन स्रियनी, पर्मुक स्रियनी आई इस परकासे, पर्थम संक्रमन स्रियनी अर्थात 3D स्रियनी, 3D स्रियनी अर्थात इन तत चतुर्त आवर्थ के स्केंडियम स्केंडियम एससी अर्थात परमानुकरमांग 21 से प्रारंब होकर जिंक जडेंग परमानुकरमांग 30 तक 10 तत्व हैं। और इस रणी में 10 तत्व आते हैं। पर्थम संक्रम्न स्रेणी के बारे में जाना अब दित्ती संक्रम्न स्रेणी दूसरा बिंदू दित्ती संक्रम्न स्रेणी या 4D स्रेणी अर्थात इनकांती में लगान 4D कोस्ट में परवेश करता हैं इसलिए इन्हें 4D स्रेणी कहते हैं यह स्रेलनी 5 आवर्त के इट्रियम अर्थाथ पर्मानों कर्मांग 49 से प्रारंब होकर केडमियम अर्थाथ सीडी पर्मानों कर्मांग 48 तक जाती है और इस स्रेलनी में 10 तत्व है हम पुने कह सकते हैं यह स्रियनी पंचम आवर्थ के इत्रियम से प्रारंब होकर केडमियम तक है और इस स्रियनी में दस्तत्व है आगला विन्दू इस प्रकास से नेक्स विन्दू तरतीस अंकर्मन स्रियनी या 5D स्रियनी इस स्रियनी में तत्वोप में आने वाले अंति मिलक्टान 5D उपकोस में प्रविश करते हैं अत हम के सकते हैं यह स्रियनी छटी आवर्थ के लेंधेनम LA से लेंधेनम LA अर्थात परमानुकर्मांग 57 से प्रारंब होकर हैपनियम HF अर्थात परमानुकर्मांग 12 से मरकरी HG अर्थात परमानुकर्मांग 80 तक 10 तत्वा आते हैं अर्थात इस स्रियनी में छटे आवर्थ के लेंथे नम से प्रारंब होकर हैपनियम से मरकरी तक के दस तत्वत आते हैं त्रत्ती संक्रमन स्रियनी में इसके पस्चात अंतीम चतूरत संक्रमन स्रियनी चतूरत संक्रमन स्रियनी अपूरन स्रियनी है यह स्रीयनी 7 वे आवर्थ के AC, Actinium अर्थात परमानु करमांक 89 से प्रारम बहुकर रदरफोर्डियम, RF परमानु करमांक 104 से आगे तक के तत्व हैं, यह स्रीयनी अभी अपूर्ण है इस प्रकासे आज हमने संक्रमनद तत्व क्या होते हैं, संक्रमनद तत्व को कितनी स्रियर्णियों में बाटा, इसके बारे में जाना, आईे डी एवम एफ अब्लाक के तत्व के अंतरगत कुने एक महत्पून परस्ने के साथ आगे बढ़ते हैं, प्रसने इस प्रकास है संक्रमन तत्व की प्रवत्ति आखरी होती है क्यों आए इस महत्पून प्रसन को हम जाने यदि आप इस चैनल पर नए हो तो चैनल को प्लेश सब्सक्राइब कीजिए तो आईए इस महत्पूर्ण प्रस्न को जाने संकर्मन तत्व की प्रवत्ति आक्री होती है क्यों तो संकर्मन तत्व की प्रवत्ति आक्री होती है इनके कई कारण हैं आईए इन्ही कारणों पर हम चर्चा करते हैं तो पहला इनके मानक इलक्तोर विभो का मान कम होता है। दूसरा बिंदु इस प्रकासे इनकी आईनन उर्जा उच्छो होती है। तथा इनकी वास्पन या कनिकरन उर्जा का मान उच्छो होता है। पुने जाने इनकी वास्पन या कनिकरन उर्जा का मान उच्छो होता है। तथा इनके आईनों की जल योजन उर्जा का मान कम होता है। इन्ही सब कार्णों की वज़े से संगर्मन ततो के प्रवत्ति अक्री होती है। संगर्मन ततो के प्रवत्ति अक्री होती है। इनके आईनों की जल योजन उर्जा का मान कम होता है। इन सब कार्णों की वज़ते से शंगर्मनत्त्तों अक्रिय होती आइए। आइज़ छोटा सब प्रसन सिक्का धात्वें किने काते हैं तथा इनके उप्योग लिखें। इस प्रसन को हम जानेगें। तो आईए जानते हैं सिक्का धातों किने करते हैं तो प्राचिन समय से कापर, गॉल्ड और सिल्वर का उप्योग सिक्का बनाने में किया जाता था तो कापर, गोल्ड, एवं, सिल्वर, सिक्का धातुएं कहलाती है परंतु वर्दमान समय में कई धातुओं का उप्योग सिक्का बनाने में किया जाता है तो आईए सिक्का धातुएं किने करते हैं इनके उप्योग लिखे इस प्रस्नों को हम जाने तो कापर, सिल्वर और गोल्ड जिने सिक्के या मुद्रा बनाने में परियुक्त किया जाता है और प्राचिन समय से भी इन धातुओं का उप्योग सिक्का बनाने में किया जाता है इसलिए इन धातुओं को सिक्का धातुएं कहते हैं तो वर्तमान समय में जिंक, केडमियम और नीकिल का उपयोग भी सिक्का बनाने में किया जाता है आता ये भी सिक्का धातुएं हैं परंतु प्राचिन समय से कापर, सिल्वर और गोल का उपयोग किया जाता था इन तीन महत्मुन धातों को सिक्का धातों कहते हैं परंतु वर्तमान समय में जिंग, केडमियम व निकल का उपयोग भी सिक्का बनाने में किया जाता है किन्तु वर्तमान समय में जिंग, केडमियम व निकल का उपयोग भी सिक्का बनाने में किया जाता है तो आइए उपयोगों पर सेर्चा करते हैं जींक, केडेम clairement वो निकिल का उपयोग बेटरी उद्धोगों में गोल्ड व सिल्वर का उपयोग आभुसन बनाने के लिए A.G.P.R. का उपियोग, अर्था Silver Bromide का उपियोग, Photography Filmों को बनाने के लिए किया जाता है इस परकासे सिक्वाधातों के कई अन्य महत्पूर्ण उपियोग है Thank you